हेल्थ और फिटनेस के आज की इस कड़ी में हम बात करेंगे Chandrabhedi Suryabhedi प्राणायाम की। आइए जानते हैं इस प्राणायाम से होने वाले फायदों के बारे में।
नमस्ते। आज जिस प्राणायाम के ऊपर हम लोग परिचर्चा करेंगे वो है Chandrabhedi एवं Suryabhedi प्राणायाम। ज़्यादातर हम लोग देखिए अनुलोम विलोम के बारे में तो जानते हैं, लेकिन Chandrabhedi और Suryabhedi उसके जो हमारे बेनिफिट हैं उसको हम लोग नज़रअंदाज करते हैं। तो आज हम लोग Chandrabhedi एवं Suryabhedi के बारे में बात करेंगे। उससे पहले एक बेसिक टेक्निक हम लोगों को ध्यान रखना जरूरी है। हमारा जो लेफ्ट नोस्टिल है वो ईड़ा या फिर चंद्रमा नाड़ी को दर्शाता है और जो राइट नोस्टिल है वो सूर्य या फिर पिंगला नाड़ी को दर्शाता है। तो लेफ्ट हमको ध्यान रखना है चंद्रमा या फिर ईड़ा और राइट जो है हमारा सूर्य या फिर पिंगला। तो सर्वप्रथम हम लोग Chandrabhedi प्राणायाम का अभ्यास करेंगे। नासिकाग्र मुद्रा बनाएंगे। सर्वप्रथम इंडेक्स फिंगर और मिडिल फिंगर मेरी बंद रहेगी और बाकी की जो दोनों फिंगर्स हैं ओपन रहेंगी। अंगूठे से राइट नोस्टिल को बंद करेंगे, लेफ्ट से इनहेल, फिर लेफ्ट नोस्टिल को बंद करेंगे, राइट से एक्सहेल, फिर लेफ्ट से इनहेल, राइट से एक्सहेल, पुनः लेफ्ट नोस्टिल से इनहेल और राइट से एक्सहेल। इसी प्रक्रिया को हम लोग कंटिन्यू Chandrabhedi प्राणायाम में दोहराते हैं। तो Chandrabhedi प्राणायाम में मैंने जैसे आपको शुरुआत में बताया है, चंद्र का मतलब है इड़ा या फिर लेफ्ट जो हमारा नोस्टिल है वो हमको कूलिंग प्रॉपर्टी लाता है। तो कई बार आप देखेंगे हमारे घर में कई सीनियर सिटीजन है, उन लोगों को हाई बीपी की शिकायत हो जाती है। कई बार हम लोगों को रास्ते में जा रहे हैं हाई बीपी की शिकायत है, हमारे पास कोई मेडिसिन नहीं है, या फिर कई बार हमको काफ़ी कूलिंग की प्रॉपर्टी चाहिए, गर्मी है, पित्तज विकार हो रहे हैं, तो हम लोग उस कंडीशन में Chandrabhedi प्राणायाम का अभ्यास कर सकते हैं। उसकी जो टेक्निक आपको ध्यान रखना है, लेफ्ट से इनहेल करना है और राइट से एक्सहेल करना है। इसी के अपोजिट Suryabhedi प्राणायाम है। कई बार ऐसा होता है हम लोगों को लो बीपी की शिकायत है, तो उस टाइम हम लोग Suryabhedi प्राणायाम का भी उपयोग कर सकते हैं, क्योंकि सूर्य का मैंने आपको बताया यह है पिंगला या फिर सूर्य। इसके लिए सेम वही प्रोसीजर है, हम लोग नासिकाग्र मुद्रा बनाएंगे, इंडेक्स फिंगर और मिडिल फिंगर मेरी बंद रहेगी और बाकी की जो दोनों फिंगर्स है मेरी ओपन रहेगी। लेफ्ट नोस्टिल को बंद करेंगे, राइट से इनहेल, फिर लेफ्ट से एक्सहेल, पुनः राइट से इनहेल, लेफ्ट से एक्सहेल।
पुनः राइट से इनहेल, लेफ्ट से एक्सहेल। तो ये Suryabhedi Pranayama है, इसमें हम लोगों को ध्यान रखना है, इसमें हम राइट नोस्ट्रिल से इनहेल कर रहे हैं और लेफ्ट से एक्सहेल। लेफ्ट का मतलब है चंद्रमा या फिर कूलिंग प्रॉपर्टीज और राइट का मतलब है सूर्य या फिर पिंगला या फिर हॉट प्रॉपर्टीज।